हेलो दोस्तों, आप लोग को स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम जो कि रीजनिंग रीजनिंग की बात करेंगे। दोस्तों पार्ट वन अगर आप लोग रीजनिंग नहीं देखे तो पार्ट वन जरूर देखिएगा। आज हम पार्ट टू लेकर आए हैं जो कि पाँच चार दो हज़ार इक्कीस का थर्ड शिफ्ट का रीजनिंग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। दोस्तों अगर अभी तक आप लोग जीके जीएस का जो कि एनटीपीसी एनटीपीसी दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया, अभी तक छः पार्ट वीडियो बना हुआ है। अगर अभी तक आप लोग जीके जीएस नहीं देखे हैं पार्ट, तो जल्दी से प्ले लिस्ट में जाके सारे जीके जीएस का पार्ट देख लीजिए, जिसमें किसी में पाँच शिफ्ट का तो किसी में दस शिफ्ट का जो कि वीडियो बना हुआ है। तो जल्दी से आप लोग प्ले लिस्ट में जाके सभी जो कि जीके जीएस का वीडियो ज़रूर देखिएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम रीजनिंग लेकर आए हैं, तो रीजनिंग इस वीडियो में पूरा सॉल्व करेंगे इस शिफ्ट का। तो चलिए दोस्तों, उससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों हर दिन आप लोग के लिए जो कि एनटीपीसी दो हज़ार इक्कीस में एग्जाम हुआ है सारे को जो कि सॉल्व के लिए हर दिन वीडियो लाते रहते हैं। तो जल्दी से हमारे चैनल से जुड़ जाइए। अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस वो जो लाल वाला बटन है दबा के जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल से जुड़ जाइए। दोस्तों चलिए फर्स्ट रीजनिंग में दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा। आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं इसीलिए वीडियो डेली नहीं आता है, तो वीडियो को पूरा देखिए और शेयर कीजिए। चलिए आज के फर्स्ट क्वेश्चन पे देखिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है इतना को इतना लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में इतना को किस भाषा में लिखा जाएगा। तो देखिए बी के स्थान पर डब्लू आया, उसके बाद एक स्थान पर टी आया, उसी प्रकार इसमें भी इसी इसी के तर्ज पर इसको भी देखेंगे। देखिए टी, टी जो है टी के स्थान पर क्या है तो एस है, तो एस देंगे। उसके बाद ए है तो ए के स्थान पर इसमें क्या है तो ए के स्थान पर जो कि टी है तो टी देंगे। उसके बाद देखिए बी, बी के स्थान पर क्या है तो डब्लू है, तो बी के स्थान पर डब्लू हो जाएगा। फिर क्या है एल, एल के स्थान पर क्या है तो के है, तो एल के स्थान पर जो कि के हो जाएगा। उसके बाद बोल रहा है ई, ई के स्थान पर क्या है तो एल है, ई के स्थान पर जो कि एल है। उसके बाद जो कि ई के स्थान पर एल है तो यहाँ टी के स्थान पर फिर क्या है एस है, टी के स्थान पर एस है, तो एस टी डब्लू जो कि ये हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा। इसी में से जो कि इसका भी आंसर निकालना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट बोल रहा है सब्जी, क्वेश्चन है सब्जी, गाजर और खाद्य सामग्री। देखिए गाजर जो कि उस सब्जी के अंतर्गत आ जाएगा और सब्जी जो कि सामग्री खाद्य सामग्री के अंतर्गत आ जाएगा। तो सबसे पहले जो कि सबसे अंदर गाजर होगा, उसके बाद सब्जियां होगा, उसके बाद जो कि खाद्य सामग्री हो जाएगा, यानी खाद्य सामग्री के अंदर सब्जी आता है, उसके अंदर जो कि गाजर आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे नेक्स्ट बोल रहा है जो कि एक्स सी, एक्स सी उसके बाद वी ई है, उसके बाद देखिए टी जी है, उसके बाद देखिए आर आई है। तो इस ये जो है इसमें से दो घट रहा है, देखिए इसमें से दो जो कि घट रहा है। उसके बाद फिर यहाँ दो घटाएंगे, फिर यहाँ दो घटाएंगे और आर में दो घटाएंगे जो कि पी हो जाएगा, पी क्यू आर, तो दो घटाएंगे तो पी हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ जो है दो जुट रहा है तो इसमें भी दो जोड़ देंगे, तो सी डी ई दो जुट रहा है, इसमें भी दो जोड़ देंगे, इसमें भी दो जोड़ देंगे और इसमें भी दो जोड़ देंगे। तो, तो चलिए इसमें दो जोड़ते हैं, जी एच आई जो है ये आई, इसमें इसमें दो जोड़ेंगे तो आई जे के हो जाएगा, तो के पी और के इसका आंसर हो जाएगा, पी और के तो इसका आंसर हो जाएगा। इसमें दो घट रहा है और इसमें दो बढ़ रहा है तो आंसर पी और क्यू हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट है जो कि बोल रहा है कुछ चारपाई मेज है। चलिए कुछ चारपाई, ये चारपाई है और ये मेज है, कुछ चारपाई मेज है, कोई मेज यानी कोई मेज कुर्सी नहीं है, तो इसको कुर्सी हम ले लेते हैं। कोई मेज कुर्सी नहीं है तो कोई मेज कुर्सी नहीं होगा। चलिए ठीक, बोला है निष्कर्ष में केवल कुछ चारपाई कुर्सियां हैं, केवल कुछ चारपाई, केवल कुछ चारपाई जो कि कुर्सियां हैं, ये तो कथन में नहीं दिया हुआ है, चलिए ये गलत हो जाएगा। उसके बाद बोला है कोई कुर्सी चारपाई नहीं है, कोई कुर्सी चारपाई नहीं है, तो हमको मेज बोला है कि कोई मेज कुर्सी नहीं है, लेकिन चारपाई के बारे में तो नहीं बोला है, इसीलिए हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यहाँ मेज़ के बारे में बोला है कि कोई भी मेज़ कुर्सी नहीं है, लेकिन निष्कर्ष में बोला है कोई भी कुर्सी चारपाई नहीं है, कोई भी कुर्सी जो कि कुर्सी चारपाई नहीं है, तो चारपाई के बारे में कथन में कुछ नहीं बोला है, तो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, इसीलिए ये गलत है। उसके बाद बोला है कोई चारपाई कुर्सी नहीं है, तो कोई चारपाई जो कि कुर्सी नहीं है, ये भी गलत है। कुछ चारपाई कुर्सी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, जो कि कथन में नहीं दिया हुआ है, इसीलिए ये भी गलत है। यानी इसमें आंसर हो जाएगा इनमें से कोई जो कि सही नहीं है, सभी गलत है, तो आंसर हो जाएगा कोई भी निष्कर्ष पालन नहीं करता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है रिलेशन फंक्शन से है। चलिए क्वेश्चन है, एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए सुमित ने कहा, सुमित ने एक तस्वीर की, तस्वीर चलिए यहाँ ले लेते हैं, तस्वीर की ओर इशारा करते हुए सुमित ने कहा तस्वीर में मौजूद आदमी मेरे सास, तो इसके सास हो जाएगा, ठीक, इसके सास का ससुर, तो सास का भी ससुर, सास का ससुर है, तो ये जो तस्वीर है ये सास का ससुर है का है। तो उसके बाद बोला है तस्वीर में मौजूद आदमी ससुर है, ठीक। तस्वीर में मौजूद आदमी को सुमित की पत्नी से क्या संबंध है? तो सुमित की जो पत्नी है, चलिए इसका पत्नी ले लेते हैं, तो इसका पत्नी हो गया ये। तो बोला तस्वीर में जो ये आदमी है, ये आदमी, ये ससुर, ये इसकी पत्नी से क्या संबंध रिश्ता रखता है, ये इसके पत्नी से। तो देखिए इसका ये तो पुत्री हो गया, इसका ये पुत्री हो गया, और इसका ये जो ससुर है तो इसका ये पोती हो जाएगा। इसका तो अगर इसका ये ससुर है तो इसका अगर पुत्री हो गया तो इसका ये पोती हो जाएगा ना, और इसके ये दादाजी हो जाएगा। तो पूछ रहा है कि तस्वीर में मौजूद आदमी का सुमित से, तस्वीर में जो मौजूद आदमी है ससुर इसका, यानी तो ये जो है ये तस्वीर में इसका ये, तो ये बोल रहा है सुमित की पत्नी से, तो सुमित की पत्नी दादा और पोती का संबंध होगा, तो आंसर दादा हो जाएगा, तो इसका आंसर दादा हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, इसका मतलब देखिए, इसका मतलब होता है प्लस, इसका मतलब होता है माइनस, प्लस का मतलब भागा, और उसके बाद बोला है इसका मतलब गुना होता है, और माइनस का मतलब जो कि बराबर होता है। देखिए बराबर इस क्वेश्चन में कहाँ है, तो ये जो माइनस जो होना चाहिए ये कहाँ पे है, तो देखिए माइनस यहाँ पे, इसी को हम समीकरण लेके देखते हैं। चलिए लेके देखते हैं। देखिए सात, सात इसका मतलब सात और इसका मतलब अट्ठारह हो गया। उसके बाद बोला प्लस, प्लस का मतलब होता है भागा, तो भागा दे दिए। उसके बाद बोला है इसका, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब गुना होता है, तो गुना बारह दे दिए। उसके बाद इसका देखिए इसका मतलब क्या दिया हुआ है, तो इसका मतलब जो कि प्लस दिया है, क्या दिया है, तो प्लस, प्लस तीन हो जाएगा। उसके बाद देखिए माइनस का मतलब क्या दिया है, तो बराबर दिया है, और दो हो जाएगा उसको। इसका मतलब क्या दिया है, तो इसका मतलब जो कि दिया है वो माइनस दिया है एक सौ। देखिए दोनों बराबर सेम होना चाहिए, बराबर इस साइड भी और इस साइड भी। तो यहाँ हम देखिए यानी भाग पर भाग के पहले सबसे पहले क्रिया होता है, तो दो नमा अट्ठारह तो नौ हो जाएगा, नौ गुने बारह प्लस जो कि प्लस हो जाएगा तीन हो जाएगा, और सात ये जो कि माइनस है और बराबर माइनस अंठानवे हो जाएगा। देखिए बरनमा अठहत्तर से तो सात तीन दस, ये प्लस प्लस में है तो ये प्लस प्लस जुड़ जाएगा, तो दस माइनस जो कि एक, एक सौ आठ हो जाएगा बराबर माइनस अंठानवे। तो एक सौ आठ में से दस घटाएं तो माइनस अंठानवे बराबर अंठानवे जो कि बराबर आ गया, तो इसका आंसर यानी बी हो जाएगा। तो आप लोग अगर समझ आ रहा है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आप लोग समझ आ, समझ में आ रहा है या नहीं। और नए हैं तो दोस्तों, जितने भी दोस्त नए हैं प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, चैनल न्यू है तो आप लोग सपोर्ट कीजिए दोस्तों, चैनल को सपोर्ट कीजिएगा तभी डेली वीडियो आएगा। तो सपोर्ट करने के लिए कुछ नहीं करना है, आपको बस सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला है कौन सा भिन्न है। देखिए पंखा जो कि बिजली से चलता है, जबकि ये मेज, डेस्क, कुर्सी ये सब निर्जीव निर्जीव है और ये जो कि बिजली से चलता है, तो बिजली से चलने वाला एक सिर्फ पंखा ही है। नेक्स्ट है, बोल रहा है, देखिए बोला है कि त्रिभुज, त्रिभुज जो है वो लाल को निरूपित करता है, नहीं लाल को, रेड को, रेड को निरूपित करता है। उसके बाद बोला है वृत्त जो कि गुलाब को, वृत्त जो कि गुलाब को निरूपित करता है। ठीक है, चलिए गुलाब ले लिए। उसके बाद बोला है और आयत, आयत जो कि कांटों को निरूपित करता है। तो क्वेश्चन क्या है, कितने लाल, यानी ये कितने लाल, इसको लाले ले लेते हैं हिंदी में, कितने लाल जो कि गुलाब में, कितने लाल गुलाबों में कांटे नहीं है। तो लाल गुलाब होना चाहिए लेकिन कांटे नहीं होना चाहिए। देखिए लाल गुलाब होना चाहिए लेकिन कांटे नहीं होना चाहिए, यानी आयत जहाँ रहे वो उसको हम नहीं लेंगे, लेकिन लाल गुलाब होना चाहिए। देखिए अगर तेईस लेते हैं तो इसमें तो लाल गुलाब कांटे तीनों आ जाता, आ जाता है। उसके बाद देखिए, देखिए बीस, अगर ये बीस लेते हैं तो इसमें जो कि लाल नहीं आता है, सिर्फ गुलाब और कांटे आता है। तो हमको लाल गुलाब लेना है, तो सबसे पहले लाल गुलाब कौन कौन है, तो ये लाल और गुलाब देखिए अठारह और तेईस है, लेकिन बोला है कांटे नहीं होना चाहिए, तो कांटे इस ये तो नहीं होगा, इसमें कांटे आ जाता है, जबकि अठारह इसका आंसर हो जाएगा। अठारह जो कि लाल और गुलाब है लेकिन कांटे नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर अट्ठारह हो जाएगा, जो कि लाल और गुलाब है सिर्फ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए <clears throat> एम, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, इसी में इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या बोल रहा है, बोला एम यू आर यू. देखिए यहाँ क्या हो रहा है, तो तीन जो कि इसमें से घट रहा है, फिर इसमें से तीन घटाएंगे, इसमें से भी तीन घटाएंगे, तो देखिए तीन घटाएं तो जे हो गया, फिर तीन घटाएं तो जो कि जी हो गया, और इसमें से अगर तीन घटाएंगे तो डी हो जाएगा, तो यहाँ डी देते हैं। देखिए डी ई एफ जी, यानी तीन इसमें जोड़ेंगे या घटाएंगे तो जी हो जाएगा। उसके बाद बोला है, सॉरी दोस्तों, चलिए देखिए नेक्स्ट है, इसमें अगर सभी में तीन जोड़ेंगे, तीन सॉरी घटाएंगे, इसमें तीन घटाएंगे, चलिए इसमें तीन घटाए डी हुआ। उसके बाद क्या करेंगे, दूसरा जो है इसमें जो कि देखिए यू भी, इसमें एक एक जोड़ेंगे, यू भी डब्लू और एक्स हो जाएगा, तो यहाँ क्या देंगे, तो एक्स देंगे। उसके बाद देखिए फिर क्या करेंगे, तीन घटाएंगे, आर में तीन घटाएंगे, यू ओ हो गया। फिर देखिए ओ में तीन घटाएंगे तो एल होगा, एल में अगर तीन घटाएंगे तो एल में तीन घटाएंगे जो कि <clears throat> आई हो जाएगा, जे के एल, देखिए तीन घटा तो एल में तीन घटाएंगे तो आई हो जाएगा। उसके बाद फिर देखिए भी एक जोड़ एक जुटता गया, भी डब्लू एक्स वाई हो जाएगा, तो वाई हो जाएगा इसका आंसर, तो डी एक्स आई वाई हो जाएगा इसका आंसर। शुरू में तीन घटा, उसके बाद एक जुटा, फिर तीन घटा, उसके बाद एक जुटा, तो ऐसे ये सीरीज चल रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, लेकिन कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। अगर आप लोग एक बार देख लेते हैं तो उसके बाद कभी आपको गलती नहीं होगा। देखिए क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि कितने तीन के तुरंत बाद, कितने तीन के तुरंत बाद तीन आता है लेकिन ठीक पहले तीन नहीं आता है, यानी ठीक पहले तीन नहीं आता है, तो दो तीन एक ठा होना चाहिए, ठीक दो तीन एक ठा होना चाहिए। देखिए कहाँ कहाँ है, तो यहाँ पे देखिए तीन के बाद तीन आता है लेकिन पहले तीन नहीं है, पहले छः है, तीन सीरीज लेके चलेंगे। देखिए एक ये हो गया, उसके बाद देखिए एक ये ले लेंगे, एक ये ले लेंगे, लेकिन इसको हम नहीं लेंगे, इसको हम नहीं लेंगे क्योंकि तीन से पहले तीन आ जाता है, तो इसको हम नहीं लेंगे। देखिए एक कौन कौन आ गया, तो एक ये आ गया, तीन के बाद तीन आता है लेकिन पहले तीन नहीं आता, तो एक ये हो गया। उसके बाद देखिए एक ये हो जाएगा, तीन के बाद तीन आता है लेकिन पहले तीन नहीं आता है, तो एक ये दो हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी, यहाँ पे भी तीन के बाद तीन आता है लेकिन पहले तीन नहीं आता है, तो एक तीन हो गया, यानी टोटल तीन को है जो तीन के बाद तीन आता है लेकिन पहले जो कि तीन नहीं है, तो आंसर जो कि डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन है जो कि कथन निष्कर्ष का है। बोला है विद्यार्थी उस शिक्षा के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम स्ट्रीम चुनने के बारे में भ्रमित है, यानी कोई भी जो कि शिक्षा उपयुक्त पाठ्यक्रम जो कि चुनने के लिए वो भ्रमित है कि कौन सा विषय ले कौन सा विषय नहीं ले, इसमें वो भ्रमित है। तो बोल रहा है इसका निर्णय जो है बोल रहा है कि उनकी पसंद के बारे में निर्णय लेते समय उनकी रुचियां, योग्यता, क्षमताओं को ध्यान में रखें। जी हाँ, आपके, आपको कौन सा विषय में जो कि रुचि है, आप किस विषय में जो कि योग्यता क्षमता आप किस विषय में रखते हैं, तो ये भी निर्भर करता है कि आपकी रुचि पर। तो ये भी सही है कि आप कौन सा विषय में रुचि रखते हैं वही विषय आगे चल के लें, तो ये तो सही है। उसके बाद बोल रहा है किसी शिक्षा एवं करियर परामर्शदाता से मार्गदर्शन ले। जी, अगर किसी भी शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं तो मार्गदर्शन लेना बहुत ही आवश्यक है, बिना मार्गदर्शन से कोई भी शिक्षा ग्रहण नहीं होता है, इसीलिए ये भी सही है। तो आंसर डी हो जाएगा, यानी ए और दो सही है। देखिए इसमें व्यवस्थित करना होता है कि कौन सा पहले आएगा कौन सा बाद आएगा। अगर किसी फिल्म को देखिए शूट ट्रायल लेते हैं तो उसमें सबसे पहले ऑडिशन आता है, क्या होता है तो सबसे पहले ऑडिशन आएगा तो सी हो जाएगा। उसके बाद जो आता है वो चयन आता है, ऑडिशन के बाद हम चयन करते हैं, ठीक, उसके बाद चयन आ जाएगा। उसके बाद जो कि चयन के बाद अगर चयन किए हम किसी को तो उसके बाद इसको हम अभ्यास कराएंगे, क्या कराएंगे तो अभ्यास कराएंगे, बी हो जाएगा। उसके अभ्यास अगर कराएंगे तो उसके फिर उसको पूर्व अभ्यास कराएंगे कि जो फिल्म से शूटिंग से पहले फिर उसको पूर्व अभ्यास कराएंगे तो ई हो जाएगा। और लास्ट में इसको मंच प्रदर्शन करेंगे ताकि कुछ भी गलती ना हो, तो लास्ट में जो कि मंच प्रदर्शन हो जाएगा, तो इसका आंसर जो कि सी हो जाएगा। देखिए सबसे पहले ऑडिशन, उसके बाद जो कि चयन करेंगे, उसके बाद अभ्यास कराएंगे, उसके बाद अभ्यास के बाद भी पूर्व अभ्यास कराएंगे और लास्ट में उसको मंच पर लाएंगे, तो आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है देखिए, आरी का लकड़ी से वही संबंध है जो चाकू का सब्जी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे नेक्स्ट है देखिए, नेक्स्ट है एक सौ बाईस, फिर उनसठ, फिर अट्ठाईस, फिर तेरह, उसके बाद बोला यहाँ पे क्या होगा। तो देखिए चल देखते हैं इसको। देखिए इसमें से कितना घट रहा है, तो इसमें से तिरसठ जो कि घट रहा है। उसके बाद जो कि यहाँ पे इकतीस घट रहा है, कितना घट रहा है, इकतीस घट रहा है। और इसमें देखिए इसमें कितना घट रहा है, तो इसमें जो कि पंद्रह घट रहा है। यहाँ आपको कुछ नज़र आ रहा है, तो इसमें जो कि तिरसठ जो कि इसमें से एक घटा लीजिए, तो तिरसठ में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा बासठ। बासठ का आधा कितना हो जाएगा दो हो जाए, बासठ का आधा जो कि भाग देंगे दो से तो इकतीस हो जाएगा। इसके बाद इकतीस घटा दिया, देखिए क्या किया, इकसठ तिरसठ में से एक घटा दिया, उसके बाद जो कि जो आया उसमें दो घटा दिया तो यहाँ रख दिया। उसके बाद फिर देखिए इकतीस में से एक घटा दिया और उसमें दो से भाग दे दिया, तो इकतीस में से एक घटाएंगे तो दो हो जाएगा यानी पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह घटा दिया। फिर पंद्रह में क्या करेंगे, पंद्रह में से एक घटा देंगे तो कितना हो जाएगा चौदह, चौदह में दो से भाग दे देंगे तो सात हो जाएगा। तो पंद्रह के बाद यहाँ सात हो जाएगा, यानी तेरह में से सात घट जाएगा, तो तेरह में से अगर सात घटाएंगे तो कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, तो आंसर छः हो जाएगा। देखिए यहाँ क्या किया, तिरसठ घटा, फिर इकतीस घटा, फिर पंद्रह घटा, अब सात घटेगा। लेकिन घटेगा कैसे, तो सबसे पहले यहाँ जो तिरसठ है इसमें से एक घटाएंगे और उसमें दो से भाग दे देंगे, तो तिरसठ में एक घटाएं, बासठ में दो से भाग दिए तो इकतीस हुआ। उसके बाद इकतीस से इकतीस घटाएं, फिर एक घटा के दो से भाग दिए तो पंद्रह आया, तो उसके बाद पंद्रह घटाएं, फिर एक घटा के दो से भाग दिए तो सात आया, तो उसके बाद हम सात घटाएं तो आंसर छः हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में से लेना है अट्ठारह के के स्थान पर देखिए क्या है, तो के के स्थान पर जो कि के के स्थान पे जो कि भाग है, देखिए अट्ठारह भागा छः और जे के स्थान पे गुना है, जे के स्थान पे गुना है तो सात हो जाएगा। फिर क्यू के स्थान पे जोड़ है तो जोड़ दे देंगे। उसके बाद देखिए फिर जो कि फाइव हो जाएगा, सॉरी क्यू के स्थान पर जोड़ है तो यहाँ उसके बाद फाइव हो जाएगा। और उसके बाद जो टी के स्थान पे घटाव है यानी घटाना तो दो हो जाएगा। देखिए सबसे पहले भाग देंगे तो तीन हो जाएगा, तीन सात प्लस पाँच माइनस दो यानी सत्ताईस पाँच छब्बीस में से दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तो चौबीस हो जाएगा इसका आंसर, तो चौबीस हो गया इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा भिन्न है? तो जो कि जीभ, नाक, आँखें, ये सभी गला से ऊपर होता है, जबकि टांग जो कि गला से नीचे है, तो ये भिन्न हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट दोस्तों बहुत ही जानदार क्वेश्चन है। सबसे पहले एक बार पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। देखिए बोला है सात दोस्त P Q R S T U और भी का जन्म सात अलग अलग महीने मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और दिसंबर में होता है। उसी इसी क्रम उनका अनिवार्य नहीं है। चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इसको जो कि सभी मंथ को लिख लेते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं मार्च, अप्रैल, जून, जो कि जुलाई है, यहाँ जुलाई दे देते हैं। उसके बाद अगस्त देते हैं। उसके बाद जो कि सितंबर और यहाँ दिसंबर हम ले लेते हैं। यहाँ दिसंबर ले लेते हैं क्योंकि यहाँ पे नहीं हुआ। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या बोल रहा है, आर का जन्म उस महीने में हुआ था जिसमें इकतीस से कम दिन होता है। तो आर का जन्म उस महीने होता है जहाँ इकतीस से कम दिन होता है, लेकिन वह अगस्त से पहले हुआ था, लेकिन जो कि अगस्त जो है इससे पहले हुआ था। तो इससे पहले इकतीस दिन कब आता है? तो ये इकतीस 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 दिन जो आता है वो अप्रैल और जून को आता है। तो अप्रैल और इकतीस से पहले दिन यानी तीस के दिन आता है। तो अप्रैल और जून जो कि है इस इस दिन जो कि तीस दिन होता है। या तो इसमें होगा आर या तो इसमें होगा आर। चलिए यहाँ किसी में एक अभी रख देते हैं, बाद में एक स्थान पे आएगा। उसके बाद बोल रहा है, देखिए उसके बाद क्या बोल रहा है, टी के टी के बाद केवल तीन दोस्त का जन्म हुआ। अगर टी कहाँ रखेंगे तो उसका तीन जन दोस्त हो जाएगा। तो टी को हम जुलाई में रखेंगे। टी को कहाँ रखेंगे, टी को यहाँ रख देते हैं, यानी टी। इसके बाद देखिए तीन दोस्त, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। बोल रहा है टी के बाद केवल तीन दोस्तों का जन्म हुआ, तो टी के बाद तीन दोस्त का जन्म हो गया, ठीक। उसके बाद देखिए क्या बोल रहा है, तीन दोस्त जन्म हुआ, यू का जन्म भी के ठीक पहले हुआ, यू का जन्म भी के ठीक पहले हुआ, तो भी के ठीक पहले हुआ, देखिए भी के ठीक पहले यानी ठीक पहले होगा, ठीक। लेकिन टी के बाद हुआ, लेकिन टी का बाद हुआ, यानी यू का जन्म जो है वो भी से पहले और टी के बाद हुआ। तो जहाँ भी होगा टी पहले होगा, यू उसके बाद होगा और भी उसके बाद होगा। चलिए इसको हम बैठाते हैं। देखिए यहाँ टी है, उसके नीचे यू हो जाएगा और इसके नीचे भी हो जाएगा। देखिए आ गया, यानी भी से ठीक पहले यू है और टी के बाद यू है, ठीक। उसके बाद बोला है यू का जन्म टी से ठीक पहले लेकिन टी के बाद हुआ था। पी और एस के बीच तीन से अधिक दोस्त है, तो देखिए पी और एस के बीच तीन से अधिक हो दोस्त है। अगर हम एस को यहाँ रख देते हैं और पी को पी को अगर हम सबसे ऊपर में रख देते हैं यानी मार्च में, तो तीन से अधिक दोस्त हो जाएगा। जी हाँ, तीन से अधिक दोस्त हो जाएगा। एस को सबसे नीचे और पी को सबसे ऊपर रखते हैं तो टी से जो कि सबसे अधिक दोस्त हो जाएगा, ठीक। उसके बाद बोल रहा है, देखिए उसके बाद क्या बोल रहा है, दोस्तों आर का जन्म टी से ठीक पहले नहीं हुआ था, तो आर का जन्म जो कि टी से ठीक पहले नहीं हुआ था, तो चलिए, लेकिन उससे ठीक पहले नहीं, उस आर का जन्म जो है वो टी से ठीक पहले नहीं होता, नहीं एक महीना पहले नहीं हुआ था, दो महीना पहले हो सकता है। तो आर का जन्म हम यहाँ रख देंगे, आर का जन्म यहाँ रख देंगे और टी जो कि यहाँ है, टी यहाँ है, देखिए टी तो बीच में एक महीना जो कि गैप हो गैप हो गया। देखिए इस महीना तो बोला है आर का जन्म जो कि टी से ठीक पहले नहीं हुआ, तो टी से ठीक पहले नहीं, एक महीना दो महीना पहले हुआ था, तो दो महीना पहले यहाँ रख दिए। चलिए फिर बोला है टी और एस, टी का जन्म एस से पहले हुआ था, तो टी का जन्म जो है वो टी का जन्म एस से पहले हुआ था, तो एस लास्ट में है और टी पहले है, नहीं जुलाई में टी है और दिसंबर में एस है, तो वही बोला है टी का जन्म एस से पहले हुआ था, तो टी का जन्म एस से पहले हुआ था। फिर क्वेश्चन है क्यू और एस के बीच कितने दोस्त का जन्म है, तो क्यू और एस जो कि देखिए यहाँ एक रिक्त स्थान बच गया है, तो यहाँ हम क्यू रख देंगे, तो क्यू और एस के बीच कितने दोस्त हैं, तो एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया, यानी तीन दोस्त है। कितने दोस्त है, तो तीन दोस्त, इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट है देखिए सभी बकरियां गाय है, सभी बकरी बकरी जो कि गाय है, इसको गाय ले लेंगे, ठीक। फिर क्वेश्चन है सभी गाय भेड़ है, सभी गाय जो कि भेड़ है, चलिए ये ले लिए। चलिए निष्कर्ष, सभी भेड़ बकरियां हैं, सभी भेड़ जो कि वो बकरियां हैं, बकरियां हैं नहीं दोस्तों, सभी बकरियां भेड़ हो सकता है, लेकिन सभी भेड़ बकरियां नहीं होगा। अगर क्वेश्चन में यही रहे कि कुछ भेड़ जो कि बकरी है तो ये सही होगा, लेकिन यहाँ क्वेश्चन है निष्कर्ष है सभी भेड़ बकरियां हैं, तो ये गलत है। सभी बकरियां भेड़ है, ना कि सभी भेड़ बकरियां हैं, जो कि अंदर में जो है वही सभी के अंदर अंतर्गत आएगा। तो ये जो है एक कथन गलत है, निष्कर्ष कि सभी भेड़ बकरियां हैं, ये गलत है। फिर क्वेश्चन है नेक्स्ट जो कि निष्कर्ष है सभी बकरियां भेड़ है, तो जी हाँ, सभी बकरियां जो है देखिए भेड़ के अंतर्गत आ गया है, भेड़ के अंतर्गत सभी बकरियां आ गया है, तो अंदर जो कि बकरियां भेड़ के अंतर्गत आ गया, तो ये सही है कि सभी बकरियां जो कि भेड़ है, तो आंसर केवल दो निष्कर्ष सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट है देखिए आर क्यू और एन बराबर तिरपन। देखिए इसमें क्या किया, आर अट्ठारह क्यू सत्रह प्लस जो कि चौदह, सभी को जोड़ के उनचास हुआ, और इसमें हम चार जोड़ देंगे, कितना जोड़ देंगे एक्स्ट्रा, तो चार जोड़ देंगे तो आंसर तिरपन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या किया, डी एल पी, इसमें भी जो कि चार प्लस बारह प्लस सोलह सभी को जोड़कर जो कि बत्तीस होता है, इसमें अगर चार जोड़ देंगे देखिए छत्तीस आ गया, कितना आ गया तो छत्तीस आ गया। फिर उसी प्रकार इसमें भी करेंगे, तो इसमें भी करेंगे, देखिए एस आर और एफ, तो एस हो जाएगा उन्नीस, आर अठारह, उसके बाद फिर छः, इस सभी को जोड़कर जो कि तैंतालीस होता है। इसमें अगर हम चार जोड़ते हैं तो आंसर हो जाएगा सैंतालीस। कितना हो जाएगा? तो सैंतालीस हो जाएगा इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, वृत्त जो है वो स्नातकोत्तर है, यानी स्नातक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद बोला है वर्ग, जो कि वर्ग स्नातक को दर्शाता है, तो वर्ग जो है देखिए वर्ग स्नातक को दर्शाता है और ये स्नातोत्तर है, स्नातोत्तर है, स्नातोत्तर लिख दिए। त्रिभुज शिक्षक को दर्शाता है, त्रिभुज जो है ये टीचर यानी शिक्षक को दर्शाता है। और आयत ईमानदार को दर्शाता है, आयत जो है वो ईमानदार को दर्शाता है, ईमानदार को दर्शाता है। क्वेश्चन है कौन सा भाग उन स्नातकोत्तर शिक्षक को दर्शाता है? स्नातकोत्तर कौन है? तो वह ये जो है, ये जो जो गोला यानी वृत्त के अंतर्गत जो आ जाएगा, स्नातकोत्तर को शिक्षक को दर्शाता है। तो शिक्षक कौन है? तो शिक्षक त्रिभुज है। शिक्षक कौन है? शिक्षक त्रिभुज, यानी गोला और त्रिभुज को दर्शाता है, जो ईमानदार भी है और ईमानदार भी है, यानी आयत इसके अंतर्गत भी आ जाएगा, तो आयत भी ले लेंगे। जो देखिए गो, जो गोला और त्रिभुज, त्रिभुज शिक्षक को त्रिभुज दर्शाता है, जी हाँ, त्रिभुज और एक वर्ग है, ये सभी को दर्शाता हो, वो कौन सा है? तो देखिए डी, डी जो है ये तो सबसे पहले त्रिभुज में आता है, उसके बाद जो कि वृत्त में आता है और गोला में भी आता है। फिर से इसको देख लीजिए, डी जो है वो वृत्त में आता है, जो कि वृत्त टीचर को दर्शाता है, और गोला, गोला जो है ये जो स्नातकोत्तर को दर्शाता है, तो इसके अंतर्गत, और वर्ग जो कि ईमानदार को, डी तीनों के अंतर्गत आता है, तो इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है नाइन, सॉरी नेक्स्ट नाइन ग्यारह, फिर चौदह है, फिर अट्ठारह है, फिर डैश, फिर उनतीस है, फिर छत्तीस है। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए इसमें दो जोड़े, फिर तीन जोड़े, फिर चार जोड़ देंगे, फिर पाँच जोड़ देंगे, पाँच जोड़े आठ पाँच तेरह यानी तेईस हो जाएगा। इसमें छः जोड़ देंगे, इसमें सात जोड़ देंगे, दो तीन चार पाँच ऐसे बढ़ता गया तो आंसर हो जाएगा इसका तेईस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर तेईस हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इतना को इतना लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में इतना लिखा जाएगा, यानी इसके स्थान पर पूछ रहा है कि इतना को इतना लिखा जाता है, तो इतना जो कि लिखा हुआ है ये किसके स्थान पर लिखा जाएगा? तो देखिए एक ए में जो कि दो घटा दिया, फिर एल में जो कि देखिए दो घटा दिया, उसके बाद देखिए एच में जो कि दो घटा दिया, यानी दो घटते गया। अगर इस इधर से हम बात करेंगे तो इसमें दो जुटते गया, अगर इससे लेंगे तो इस सभी में दो जोड़ देंगे, और इस साइड से लेंगे दो घटते गया। तो हम इस, इसी ये बोला है ये, ये जो है इस किसके स्थान पर लिखा गया, R C B G M S Q, ये किसके स्थान पर लिखा गया है? तो इधर से अगर हम चलेंगे तो दो जोड़ते चलेंगे। देखिए आर में दो जोड़े तो क्या होगा, आर एस टी यानी टी हो जाएगा। फिर सी में जोड़ देंगे तो सी डी ई हो जाएगा, बी में जोड़ेंगे तो सी डी हो जाएगा। उसके बाद देखिए जी में जोड़ेंगे तो जी ई एफ हो जाएगा, जी एच आई आई हो जाएगा। देखिए एम में जोड़ेंगे तो एन ओ हो जाएगा, फिर एस में जोड़ेंगे दो तो यू हो जाएगा, और क्यू में जोड़ेंगे तो एस हो जाएगा, तो आंसर सी हो जाएगा। यानी इस इसमें जोड़ेंगे दो और इधर चलेंगे और इधर चलेंगे तो दो घटाएंगे। तो ये बोला ये किसके स्थान पर लिखा गया, तो इसमें लिखा जो गया है इसमें दो जोड़ते चलेंगे तो दो जोड़ते गए तो ये आंसर हो गया, तो आंसर सी हो गया। दोस्तों इस शिफ्ट का सारे जो कि रीजनिंग हम लोग देख लिए हैं। अगर आप लोग को पसंद आ रहा है तो कमेंट में राय दीजिएगा, तभी डेली जो कि वीडियो आएगा। अगर आप लोग अभी तक जो कि जी के जी एस सभी पार्ट नहीं देखे, छः पार्ट बना हुआ है दोस्तों, छः पार्ट बना हुआ है जी के जी एस के, जल्दी से आप लोग जाके ज़रूर देखिए। सभी शिफ्ट में पाँच या दस शिफ्ट का क्वेश्चन लेकर आए थे। सभी शिफ्ट आप लोग आप लोग के लिए बहुत ही जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो जल्दी से आप लोग सभी शिफ्ट को जाकर जो कि जी के जी एस ज़रूर देखिएगा। और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।